तो इसको बनाने के लिए कैसे, क्या और किन चीज़ों की ज़रूरत है वो मैं आपको आज बताऊंगी कि मटर पुलाव कैसे बनाते हैं। तो चलिए गाइज़, मैं सबसे पहले बताती हूँ कि इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है। तो सबसे पहले मैंने एक भगोने में पानी डाल दिया है। पानी इसमें चढ़ाया है मैंने गैस पे ऑन करके और इसमें मैंने तीन चार तेज़पत्ते और कुछ दालचीनी, लौंग, इलायची के दाने इसमें डाल दिए हैं। अब मेरा पानी यहाँ से वीडियो सो थोड़ा सॉरी मेरा स्किप हो गया है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता तो मैंने थोड़ा सा स्किप कर दिया। यहाँ पे मैंने तेज़ पत्ते वगैरह सब डाल दिए। उसके बाद मुझे मैंने चावल और मटर को जो धो के अच्छे से साफ़ करके रखा हुआ है वो सारे चावल मटर को मुझे इसमें ऐड कर देने हैं और इसको अच्छे से चला लेना है। और इसमें मुझे स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड करना है। देखिए तो मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। मैंने थ्री टीस्पून नमक ऐड किया है इसमें, थ्री फोर फोर टीस्पून। और इसको अच्छे से फिर आप चला दीजिए। और चलाने के बाद आप टेस्ट कर लीजिए एक बार पानी को लेके कि नमक आपका ठीक है या नहीं है। आपको जैसा आ, मतलब चाहिए वैसा आप नमक अपने अंदाज से डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मुझे इसको कवर कर देना है, फ्लेम को हाई कर देना है क्योंकि चावल में अच्छे से बॉयल आना चाहिए। दस मिनट बाद मैं देख रही हूँ खोल के, देखिए मेरा अच्छे से बॉयल आ रहा है तो मुझे इसको कवर कर देना है। उसके बाद पंद्रह मिनट हो चुका है मेरा। अब देखिए मुझे इसको अच्छे से चला देना है पूरा। मेरा चावल फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा कुक हो चुका है। अब देखिए मेरा चावल लगभग हो ही चुका है। देखिए मैंने चावल मेरा हो चुका है पूरा। अब मेरा चावल देखिए पूरा अच्छे से गल चुका है, मटर भी अच्छे से गल चुका है। और मुझे इसको पानी अलग कर देना है चावल का छान के। और मैं चावल को सारे पानी अलग करके अलग कर ले रही हूँ इसको। देखिए मेरे मटर के दाने भी पूरे अच्छे से गल चुके हैं। अब मुझे अलग गैस पे पतीली चढ़ा देनी है, उसमें two teaspoon refine oil add करना है। उसके बाद मुझे इसमें दो तेज़ पत्ते मैंने ऐड किए हैं और कुछ गरम मसाले जैसे ला, लौंग, इलायची, दालचीनी उसको भी ऐड करना है। उसको अच्छे से गरम करके थोड़ा सा ब्राउन करना है। उसके बाद जो मैंने चावल छान के अलग रखे हुए हैं वो सारे चावल को ना इसमें मैं ऐड करूँगी, लेकिन उससे पहले इसको अच्छे से ब्राउन करना है मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद मुझे सारे चावल और मटर जो मैंने छान के अलग किए हुए सारे चावल मटर को इसमें ऐड कर देना है। देखिए तो मैं थोड़ा थोड़ा करके पहले इसको चावल को इसमें ऐड करूँगी। सारे चावल और मटर को इसमें ऐड ऐड करके उसके बाद मुझे अच्छे से इसको चला देना है और गैस के फ्लेम को जो है मुझे बिल्कुल लो ही रखना है, फ्लेम को हाई नहीं करना है क्योंकि ये दम देना है मुझे, तो फ्लेम को मुझे लो ही रखना है। अब देखिए चावल को मैंने अच्छे से चारों तरफ से फैला दिया है। चारों तरफ से फैलाने के बाद मुझे उसमें अब ऐड करने हैं देसी घी ऐड कर रही हूँ मैं, वन टीस्पून इसमें देसी घी ऐड करना है। देसी घी डालने से एक्चुअली गाइस बिरयानी या पुलाव का टेस्ट थोड़ा सा अच्छा आता है, तो मैंने देसी घी इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद मैंने फूड कलर ऐड करना है। फूड कलर को मैंने बनाया है एक्चुअली गुलाब पानी और केवड़ा वाटर जो है उसमें मिक्स कर दिया फूड कलर और बना के मैंने रखा वो सारों चारों तरफ से मुझे इसमें छिड़काव दे देना है, जैसे मैंने दिया है गाइस वैसे ही आपको भी करना है।
उसके बाद मैंने बिस्ता बना के रखा हुआ था, वो सारे बिस्तों को इसमें डाल देना है। देखिए, चारों तरफ़ से फैला के सारे बिस्तों को अच्छे से फैला लेना है और अच्छे से डाल देना है। कितना खूबसूरत मैंने डेकोरेशन ऊपर से कर दिया है। उसके बाद मुझे इसमें ऐड करना है फ्रेंड्स, वन कप मुझे दूध लेना है और दूध मुझे चारों तरफ़ से ऐसे ऐड करना है। दूध एक्चुअली ऑप्शनल है पुलाव में, आपको अगर पसंद है तो आप डालें, वरना आप स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है दूध आप डालें ही अगर। उसके बाद मुझे उसमें वन टीस्पून चीनी भी ऐड करनी है। चीनी डालने से पुलाव थोड़ा सा बहुत अलग, थोड़ा सा अलग टेस्ट आएगा। तो आप इसमें वन टीस्पून चीनी, ये भी ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, जिन लोगों को नहीं पसंद वो स्किप कर सकते हैं। मेरा सारा चीज़ लगभग पूरा डल चुका है। अब मुझे इसको कवर कर देना है। कपड़े की मदद से चाहे आप कवर कर सकते हैं या फिर ऐसे बर्तन रख के भारी चीज़ उसके ऊपर रख के आप दम में लगा सकते हैं। तो मैंने कपड़े की मदद से कवर कर दिया। पूरा 10 से 15 मिनट हो चुका है। देखिए मेरा गाइस पुलाव अच्छे से दम लग चुका है। अब ये रेडी टू सर्व हो चुका है। तो इसको आप चिकन या कोई भी कूरमे से खा सकते हैं और सर्व कर सकते हैं। तो गाइस आज का ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरे चैनल में आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।